नमस्कार साथियों, आज के सेशन में हम लोग PPAP का जो रिटेंशन और सबमिशन रिक्वायरमेंट है उसके बारे में बात करेंगे। देखिए, यस मतलब क्या होता है? यस मतलब जो है इसमें लेवल वन टू थ्री फोर में मेंशन है यस। यस मीन सबमिट करना टू कस्टमर और रिटेन करना है कॉपी ऑफ रिकॉर्ड। ठीक है, जो आर का मतलब है रिटेन करना है अप्रोप्रिएट लोकेशन पे और कस्टमर को अवेलेबल कराना जब भी वो रिक्वेस्ट करता है, दिखाना है, सबमिट नहीं करना, दिखाना है। स्टार में क्या है, रिटेन करना अप्रोप्रिएट लोकेशन पे बट कस्टमर को सबमिट करना है जब भी वो माँगता है। देखिए, पहला डॉक्यूमेंट हमारा क्या है, जो PPAP में 18 डॉक्यूमेंट है उसके बारे में बात करेंगे। पहला डॉक्यूमेंट हमारा क्या है, डिज़ाइन रिकॉर्ड। डिज़ाइन रिकॉर्ड हम लेवल थ्री में देखते हैं, जो बाय डिफ़ॉल्ट हमारा लेवल है। क्या करना होता है, हम लेवल थ्री में ही सारी चीज़ें देखेंगे। लेवल थ्री में क्या है, सबमिट करना है और उसका एक कॉपी रिटेन करना है अपने एंड पे। दूसरा डॉक्यूमेंट क्या है, इधर engineering change document if any. तो हमें क्या करना है, लेवल थ्री में देखिए सबमिट करना है, एक कॉपी अपने पास रिटेन करना है। ठीक है, लेवल जो तीसरा डॉक्यूमेंट है हमारा कस्टमर इंजीनियरिंग अप्रूवल, उसको भी हमें सबमिट करना है, उसको कॉपी रखना है। डिज़ाइन एफ एम ई ए, जिसको हम लोग design failure mode and effect analysis बोलते हैं, उसको सबमिट करना है, एक कॉपी रखना है। जो हमारा पांचवा डॉक्यूमेंट है प्रोसेस फ्लो डायग्राम, उसकी भी हमें सबमिट करना है, कॉपी अपने पास रखना है। प्रोसेस एफ एम ई ए, जिसको हम लोग process failure mode and effect analysis बोलते हैं, उसको भी सबमिट करना है, कॉपी अपने पास रखना है। देखिए नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं कंट्रोल प्लान की। कंट्रोल प्लान भी हमें क्या करना है, सबमिट करना है, कॉपी अपने पास रखना है। मेजरमेंट सिस्टम एनालिसिस, जिसको एम एस ए बोलते हैं, उसको भी सबमिट करना है, कॉपी अपने पास रखना है। डायमेंशन रिजल्ट सबमिट करना है, एक कॉपी अपने पास रखना है। ठीक है, अब हम बात करते हैं material test performance test result की, वो भी सबमिट करना है, कॉपी अपने पास रखना है। इनिशियल प्रोसेस स्टडीज सबमिट करना है, कॉपी अपने पास रखना है। क्वालिफाइड लेबोरेटरी डॉक्यूमेंट, हम लेवल थ्री की बात करें, सबमिट करना है, अपने पास एक कॉपी रखना है। अपीयरेंस अप्रूवल रिपोर्ट अगर कोई है तो सबमिट करना है, उसकी कॉपी रखनी है। सैंपल पार्ट सबमिट करना है, एक अपने पास रखना है। लेकिन मास्टर सैंपल हमें क्या करना है, रिटेन करना है। और रिटेन का मतलब क्या है, देखिए आर का मतलब हम लोग दोबारा से देख लेते हैं। आर मतलब रिटेन करना अप्रोप्रिएट लोकेशन पे और अवेलेबल कराना जब भी कस्टमर मांगे। तो मास्टर सैंपल को हमें क्या करना है, रिटेन करना है, रखना है और जब भी कस्टमर मांगे हमें अवेलेबल कराना, दिखाना पड़ेगा, सबमिट नहीं करना, दिखाना है। और चेकिंग एड्स क्या है, हमें रिटेन करना है, जब भी कस्टमर मांगे हमें दिखाना है। ठीक है, और records of compliance, records of compliance with customer specific requirement means customer specific requirement क्या करना है, हमें सबमिट करना है और एक कॉपी हमें रिटेन करना है। पार्ट सबमिशन वारंट सबमिट करना है, एक कॉपी अपने पास भी रखना है हमें। बल्क मटेरियल अगर कोई है तो वो भी सबमिट करना है, कॉपी अपने पास रखना है। Thank you so much.